Standard deviation आपने बड़ी दफ़ा सुना होगा और आपको पता होगा कि सेंट्रल टेंडेंसी के साथ अक्सर औकात रिसर्चर्स जो हैं वो Standard Deviation का लफ्ज़ यूज़ करते हैं। डेविएशन का मतलब ही ये है कि सेंटर से डेटा कितना डेविएट कर रहा है, कितना राइट साइड पे जा रहा है, कितना लेफ्ट साइड पे, कितना पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा है, कितना नेगेटिव डायरेक्शन में। और अक्सर औकात आपने देखा होगा कि डेटा साइंटिस्ट या रिसर्चर्स जो हैं या साइंटिस्ट जो हैं वो जब मीन या मीडियन या कोई भी ऐसी सेंटर वैल्यू लिखते हैं उसके साथ प्लस माइनस लिख के फिर आगे एक वैल्यू लिख रहे होते हैं और वो कहते हैं कि ये Standard Deviation है। और ये पब्लिकेशन के अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। उन लोगों के लिए मैं बता रहा हूँ जो पीएचडी या मास्टर्स के अंदर रिसर्च पेपर भी लिखने का ख्याल रखते हैं। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि Standard Deviation होता क्या है। So standard deviation is a measure, ये एक मेजर है, ऑब्वियसली वैसे ही मेजर है जैसे हमने पहले ली है, सेंट्रल मेजर होती है, फिर ये स्प्रेड वाली मेजर है। That quantifies the amount of variation और dispersion in a set of data values. ठीक है, वही चीज़ के सेंटर से डेटा कितना राइट और कितना लेफ्ट जा रहा है, कितना सेंटर से कितना ऊपर और कितना नीचे जा रहा है। ठीक है, अगर आपका सेंटर इस तरीके से हॉरिजॉन्टल है तो ऐसे आप देखेंगे, अगर आपका सेंटर इस तरीके से वर्टिकल है तो आप ऐसे देखेंगे। So it it's akin to accessing the roughness of smoothness of the terrain in geography. So अगर जियोग्राफी के अंदर देखें तो रफनेस और स्मूथनेस के बारे में जब हम भी बात करते हैं कोई चीज़ की तो उसको ये शो करता है। ठीक है, A low standard deviation means that the data points are close to the mean. इसका मतलब ये हुआ कि अक्सर औकात जब डेटा पॉइंट्स मीन के बहुत करीब हैं तो उसकी Standard Deviation बहुत कम होगी, indicating a smooth and consistent terrain. ठीक है, अक्सर औकात जब जियोग्राफी के अंदर आप कोई भी डेटा देखते हैं, अगर आपकी जियोग्राफी कुछ ऐसी हो, समझ रहे हैं, तो ये खुरदरी जियोग्राफी है। लेकिन अगर कुछ इस तरीके से चल रहा हो तो this is a smooth kind of terrain. ठीक है, सो अगर हम पहाड़ों की बुनियाद पे देखें, अगर बहुत ज़्यादा पहाड़ बने हुए हैं तो उनका डेविएट बहुत ज़्यादा कर रहा है, फ्लक्चुएट बहुत ज़्यादा कर रही है चीज़। अगर वो बिल्कुल स्मूथ है, इस तरीके से जा रही है, देन उसकी जो रफनेस है वो बहुत कम होगी। सो, यही चीज़ हमें स्मूथ एंड कंसिस्टेंट टेरेन का बताती है। In contrast and high standard deviation, जब डेटा बहुत ज़्यादा डेविएट कर रहा होगा, डेटा पॉइंट से स्प्रेड कर रहा होगा वाइडर range ऑफ वैल्यूज़ की तरफ, इसको हम बोलते हैं रफ या अनइवन लैंडस्केप, और ये हमें शो करवाता है कि Standard Deviation बहुत हाई है। अब पहली चीज़ मैं आपको बता दूं, अक्सर औकात लोग कैसे लिखते हैं Standard Deviation को, वो मीन की वैल्यू लिखते हैं, प्लस लगाते हैं और माइनस लगाते हैं। ठीक है, फिर वो लिखते हैं Standard Deviation की वैल्यू। एक्सेल के अंदर इसको एस टी डी भी लिखा जाता है, Standard Deviation, और अक्सर औकात इसको एस टी डी ई वी भी लिखा जाता है। ठीक है, Standard Deviation को। ठीक है, सो ये आपने देखना है कि एस डी ए लिखा हुआ है, एस टी डी लिखा हुआ है या एस डी लिखा हुआ है, किस फॉर्मूले को आप यूज़ कर रहे हैं whenever you are using some kind of algorithms या कैलकुलेटर्स, या अगर आप एक्सेल या पावर बी आई या कोई भी बिजनेस एनालिटिक्स के टूल्स को यूज़ कर रहे हैं। सो, अगर मेरी किसी वैल्यू का मीन है तीन, प्लस माइनस पॉइंट ज़ीरो फाइव उसकी Standard Deviation है। इसका लिटरल मतलब ये है कि जो मेरी वैल्यू है दैट कैन बी मिनिमम जो है वो, अ, जो मैक्सिमम है वो होगी थ्री पॉइंट ज़ीरो फाइव तक, यानी कि ये मैक्सिमम है, और ये मिनिमम इसकी जो हो सकती है दैट कुड बी अराउंड, इसको अगर हम माइनस कर दें इसमें से two point, it could be nine five, something like this, ठीक है। सो इसका मतलब ये हुआ कि ये Standard Deviation हमें बता रहा है कि ये वो मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू की मैं बात नहीं कर रहा, this is about standard deviation. इसका मतलब ये हुआ कि जब कभी बार प्लॉट आप देखें और बार प्लॉट के ऊपर कुछ इस तरीके से लाइन लगी हो जिसको हम एरर बार्स बोलते हैं, तो यही वो लाइन है जो बताती है कि ये पॉजिटिव है वैल्यू, ये नेगेटिव वैल्यू है, ठीक है। ये इसका मतलब है कि तीन अगर ये टोटल है तो ये ऊपर को जो बार जा रही है ये भी पॉइंट ज़ीरो फाइव है, जो नीचे को आ रही है ये भी पॉइंट ज़ीरो फाइव है। तो इसको हम नेगेटिव एरर बोलते हैं, यानी कि नीचे को, इसको बोलते हैं पॉजिटिव। तो ये प्लस माइनस इन चीज़ों को शो करता है। तो यूजुअली जब आप साइंटिफिक पेपर्स के अंदर, पब्लिकेशन के अंदर इस तरीके से कोई वैल्यू देखें और साथ में लिटरल उन्होंने लिखा हो कि ये Standard Deviation है, then you can consider it like this, ठीक है। अब हम देखते हैं कि इसको कैलकुलेट कैसे किया जाता है। अगर आप गौर करें कैलकुलेशन की तो ये वेरिएंस का बेसिकली स्क्वायर रूट लेने से हमारे पास वैल्यू आती है। कैसे आती है मैं भी आपको दिखाता हूँ। अगर मैं यहाँ पे वेरिएंस की जो डेफ, जो हमारे पास वैल्यूज़ थी वो भी लेके आऊँ, then you can have an idea कि हमारे पास ये किस तरीके से दोनों वैल्यूज़ सेम सेम नज़र आती हैं। जस्ट अ मिनट, मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ और आपको वेरिएंस वाली दिखाता हूँ पहले, और फिर आपसे अंदाज़ा क्लियर हो जाएगा। अगर आप गौर करें, ये, ये हमारे पास जो राइट साइड पे वैल्यू है ये थी वेरिएंस की, ठीक है, और यहाँ पे बोला गया है the standard deviation is square root of the variance, ठीक है। क्यों लिया गया स्क्वायर रूट? अगर इसका भी स्क्वायर रूट लें और इसका भी स्क्वायर रूट लें तो क्या होगा हमारे पास, ये जो स्क्वायर रूट है ये इसके साथ कट जाएगा, ठीक है। इस वजह से हमारे पास फॉर्मूले वेरिएंस के ही हैं, सिर्फ स्क्वायर रूट से ये चीज़ कट गई है। And then we left out with sigma और एस, नीचे वही फॉर्मूला है, सारा सारा कुछ वही है, ठीक है। So this is how you can calculate standard deviation in real time, या अपनी जो पॉपुलेशन का जो Standard Deviation है वो और जो, अ, सैंपल का Standard Deviation है वो इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। और कैलकुलेशन इसकी सिंपली आसान है, जैसे आपने पहले की थी। सबसे पहले आप क्या करते हैं, सम करते हैं हर एक चीज़ का और उससे फिर आप वैल्यूज़ निकालते हैं। अब यहाँ पे एक मुश्किल, अ, मरहला हम देखेंगे कि किस तरीके से आप सम निकालते हैं और कौन-कौन सी चीज़ों को आप मेंटेन करते हैं। सबसे पहली चीज़ ये है कि मेरे पास अगेन वही चीज़ है, दो, तीन, चार, पाँच और छः। ये हमारे पास वही डेटा है जो हमने पिछले लेक्चर में यूज़ किया। तो चार जो है हमारे पास ये एवरेज है, इसको मैं एक्स बार लिख लेता हूँ इज इक्वल टू फोर। अब हमने क्या करना है, हर वैल्यू में से यानी कि दो माइनस चार इसका स्क्वायर रूट लेना है, इसको यहाँ पे लिख लेना है। तीन माइनस चार इसका स्क्वायर रूट लेना है, इसको यहाँ पे लिख लेना है। फिर हमने चार माइनस चार का स्क्वायर रूट लिया, स्क्वायर स्क्वायर लिया, not square root, sorry for that, square लिया और यहाँ पे लिख लिया। फाइव माइनस फोर का लिया, यहाँ पे लिख लिया। सिक्स माइनस फोर का लिया, यहाँ पे लिख लिया। अब आप अगर गौर करें ये माइनस टू का स्क्वायर आ जाता है which is equal to four, ये आ जाता है माइनस वन का square is equal to one, this would be zero zero, this would be one का square is equal to one and this would be two का square is equal to four. अगर आप अब गौर करें ये स्क्वायर लेने का मकसद क्या बनता है यहाँ पे, कोई बात समझ आई आपको कि क्या हो क्या रहा है स्क्वायर से? अगर आप गौर करें मैग्नीट्यूड वही रह रहा है वैल्यू का, जो यहाँ पे दो तीन थी, पाँच छः थी, सेम वही चार एक और एक चार रह रही है, लेकिन ये वैल्यूज़ हमारे पास माइनस में आ रही थी। तो जब आप स्क्वायर लेते हैं, नॉट स्क्वायर रूट, तो आपकी माइनस जो है, माइनस का स्क्वायर क्या होगा, minus multiplied by minus which is equal to plus. तो ये साइन को चेंज करने के लिए ये स्क्वायर लिया जाता है, ठीक है। सो यूजुअली जब भी आप data science के अंदर देखेंगे जहाँ पे स्क्वायर की बात होगी, जैसे मीन स्क्वायर्ड एरर है, रूट मीन स्क्वायर्ड एरर है, और इस तरीके से जब भी हम कोई चीज़ की बात करेंगे वो यूजुअली उसका मकसद यही होता है कि नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव करना है, ठीक है। सो ये हमारे पास आ गई वैल्यूज़ four one zero one four, इस तरीके से हमारे पास वैल्यू आ गई। अब इनको सभी को हम इकट्ठा लिख लेते हैं, फोर जमा वन जमा zero one plus four. So अगर हम गौर करें तो n minus one, five minus one is equal to four, तो मैं यहाँ पे नीचे बल्कि इसको ले आता हूँ। Now we will actually we can calculate कि हमारे पास जो पाँच और पाँच दस डिवाइडेड बाय चार आ रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम इस वैल्यू को गौर करें तो ये हमारे पास क्या बता रहा है, आपने सभी को सम करके, मतलब स्क्वायर रूट का सम करके divided by n minus one करना है, कर दिया, दस बाय चार आ गया, तो ये हमारे पास टू पॉइंट फाइव की वैल्यू देता है, टेन बाय फोर। लेकिन आप गौर करें यही तो हमारा वेरिएंस था ना, टू पॉइंट फाइव, मतलब वेरिएंस हमारा था टू पॉइंट फाइव। इसका मतलब है जो वेरिएंस है वो Standard Deviation का, Standard Deviation तब बनता है जब वेरिएंस का रूट आप ले लें, यानी कि ऑन दी अदर साइड अगर मैं इसको उल्ट हाथ लिखूं, यानी कि Standard Deviation तब आता है जब आप वेरिएंस का अंडर रूट ले लेते हैं। तो इसका मतलब ये भी हुआ कि वेरिएंस को भी हम दूसरी साइड पे लेके जा सकते हैं। सो, यही आपका आज का क्वेश्चन है कि आपने किस तरीके से वेरिएंस को, सॉरी Standard Deviation को वेरिएंस में बदलना है। लेकिन यहाँ पे इजी है कि इसका हम अंडर रूट लेंगे टू पॉइंट फाइव का, तो ये हमारे पास Standard Deviation आ जाएगी। सो टू पॉइंट फाइव का अंडर रूट कितना होता है जी, कोई बता सकता है? जब तक आप, आप बताते हैं हम इसको देखते हैं कि पाइथन के अंदर इसको कैसे कैलकुलेट करना है, ठीक है। सो पाइथन के अंदर कैलकुलेट करने के लिए वेरी सिंपल, बहुत आसान, Too easy to understand. आपने क्या करना है, ये आपके पास डेटा सेट है कोई भी, मैं इसी डेटा सेट को दोबारा से लेके आता हूँ, यहाँ पे नए कोडिंग फाइल बनाते हैं, इंपोर्ट लाइब्रेरी, हम करते हैं इंपोर्ट नमपाई एज एन पी कर लिया। अब हम लिखते हैं ये वाला डेटा, वही वाला डेटा हमारे पास आ गया। Now we will calculate standard deviation, calculate standard deviation. जब हम standard deviation को कैलकुलेट करते हैं we can actually use S T D, और आपने देखा है कि नमपाई के अंदर एस टी डी जो है ये बेसिकली standard deviation को बताती है। अब अगर हम सैंपल की करेंगे तो डिग्री ऑफ फ्रीडम वन रखेंगे, अगर हम नहीं करेंगे सैंपल की तो ये पॉपुलेशन की standard deviation आ जाएगी। सो हमारे पास standard deviation 1.58 आ रही है, ठीक है। So this is what we are getting after calculating this standard deviation using Python, ठीक है। अब यही चीज़ है जो हमें बताती है कि किस तरीके से आपने standard deviation को कैलकुलेट करना है यूजिंग पाइथन, और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जब आप मल्टीपल कंपैरिजन ऑफ मीन्स को देखेंगे। समझ आ गई यहाँ पे? अभी इसी को बोलते हैं जनाब standard deviation. और standard deviation को कैलकुलेट करने के बाद यही सारी चीज़ें मैंने आपको डे सेवन के अंदर, अगर आप नीचे जाएं तो standard deviation के आर्टिकल के अंदर बड़ी डिटेल में बताई हुई हैं। And, uh, you should actually learn these things as soon as possible. Reason ये है कि जब भी आप data science में आते हैं, अगर आपको standard deviation का पता लग गया कि ये किस तरीके से वेरिएंस का अंडर रूट लेके या स्क्वायर रूट होता है, तो वो आपके सामने ये पूरी एक पूरी डेफिनेशंस दी हुई हैं। कैलकुलेट द मीन एवरेज पहले आपने करनी है, फिर आपने इस तरीके से इसको कैलकुलेट करना है अगर आप बाय पेन करना चाहते हैं। But on the other side Python को यूज़ कर लें, इट्स वेरी सिंपल। और standard deviation को पाइथन में कैसे कैलकुलेट करना है, I can actually tell you here, ठीक है। फॉर सैम्पल के लिए आप वन लिख देंगे, अदरवाइज आप कोई भी नहीं लिखेंगे। रियल लाइफ एग्जाम्पल ये है कि जब भी आप डेटा के स्प्रेड को चेक करते हैं तो आप standard deviation को क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि ये आपको बताता है कि आपका डेटा किस तरीके से स्प्रेड हुआ है, ठीक है, which is very crucial and reliable for to check the quality of data. अगर आपका standard deviation छोटा है, बहुत कम है, इसका मतलब आपका डेटा की क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है। अगर standard deviation बहुत ही बड़ी एरर्स पकड़ा रहा है आपको, यानी कि बहुत बड़ी बड़ी बार्स दिखा रहा है, तो वो आपका standard deviation आपकी डेटा की क्वालिटी को बता रहा है कि वो ठीक नहीं है। ये कंपैरिजन ऑफ मीन्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसे मैंने आपको कल बताया था कि कंपैरिजन करते हैं हम मीन्स का, उसके लिए स्प्रेड की ज़रूरत होती है। तो ये वो चीज़ है जो हमें बताती है कि कंपेयर करके मीन्स जो हैं वे एक दूसरे के साथ टक्कर तो नहीं लगा रहे, अगर लगा रहे हैं तो उनमें कोई फ़र्क नहीं है, अगर नहीं लगा रहे तो उसमें फ़र्क है। सो बेसिस स्टैटिस्टिकल एनालिसिस से फर्दर जाने के लिए ये भी हमें बताता है कि किस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे कुछ मैंने एग्जांपल्स दिए हैं और आपको एक डायग्राम मैंने यहाँ पे दिखाई है It doesn't appear here, yes it's coming here. So ये एक डायग्राम है जिसके अंदर मैंने बताया है कि Standard Deviation को कैसे कैलकुलेट किया जाता है, या अगर आपने कैलकुलेट कर लिया है देन मीन्स को और Standard Deviation को ऐसे रख के आप एरर बार्स लगा सकते हैं, और ये इनको बोलते हैं एरर बार्स, और ये Standard Deviation के इक्वल है। अब आप खुद सोचें, अगर इसकी एरर बार और इसकी एरर बार दोनों एरर बार काफ़ी बड़ी होती तो फिर क्या होता? अगर दोनों एरर बार बड़ी होती तो क्या होता, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। स्क्रीन पे वापस आ जाते हैं यहाँ पे। अब आपको एक यहाँ पे स्टडी केस को मैं अच्छे से बना के यहाँ पे दिखाता हूँ। Just give me one second, मैं उसी डायग्राम को यहाँ पे ले आऊँ। ये कॉन्सेप्ट आपको समझाना इस वजह से ज़रूरी है कि आपको अभी से पता चल जाए कि मीन कंपैरिजन कैसे किया जाता है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, ये मेरे पास कोई भी एक कैटेगरी ए है, ये वाली, ठीक है, ये कैटेगरी बी है, ये कैटेगरी सी है, कोई भी डेटा है, कैटेगरी कोई भी हो सकती है, ठीक है। मैं कुछ भी कह सकता हूँ कि ये कराची, लाहौर, इस्लामाबाद तीन सिटीज़ हैं या कोई तीन कंट्रीज़ भी हो सकते हैं, इट्स अप टू यू। ये इनकी वैल्यूज़ हैं, ये कोई भी वैल्यू हो सकती है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ये लाहौर है, ये है जनाब कराची, के सी एच कर देते हैं इसे, और ये है फैसलाबाद, ठीक है। ये तीन सिटीज़ हो गए हमारे पास। अब ये जो है आप समझ लें कि पॉपुलेशन है, I am just giving you an example, तो नंबर्स पे ना जाइएगा, सिर्फ पॉइंट समझिएगा। अब यहाँ पे कैटेगरी ए के अंदर लाहौर की पॉपुलेशन जो है उसकी एवरेज ये है बीस, ठीक है। अगर हम सैंपल की बेस पे लगाएं अंदाज़ा, पॉपुलेशन पर होम कर लें या आप पर कॉलोनी कर लें, एक कॉलोनी के अंदर बीस घर आते हैं अगर, ठीक है, लाहौर में, I am just giving you an example, ये उसका एवरेज है और ये इसकी Standard Deviation है, प्लस की भी और माइनस की भी, ठीक है। अब ये बी कैटेगरी है, कराची में ऑन एन एवरेज पैंतीस घर होते हैं एक कॉलोनी में, और फैसलाबाद में ऑन एन एवरेज तीस घर होते हैं एक कॉलोनी में। I am just giving an example, ठीक है। ये मीन है, ये एवरेज आ गई उनकी। अब ये जो Standard Deviation है ये हमें बताती है कि लाहौर और कराची में कितना फ़र्क है। हम यहाँ पे बताएंगे कि क्या लाहौर और कराची में कॉलोनीज़ में कितने घर होते हैं, इन दोनों में फ़र्क है, तो आप कह सकते हैं बिल्कुल है। कैसे? क्योंकि Standard Deviation इन दोनों की और मीन एक दूसरे से बड़े फ़र्क में है, यानी कि अगर मैं यहाँ से देखूँ तो इतना फ़र्क है इन दोनों में, यहाँ से यहाँ तक का। तो ये जो डिफरेंस है, अगर आपका ये काफ़ी ज़्यादा आ रहा है तो इसी को हम बोलते हैं कि दोनों में सिग्निफिकेंट डिफरेंस है, सिग्निफिकेंट। और आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं बेस्ड ऑन द परसेंटेज, यानी कि बीस यहाँ पे है, पैंतीस यहाँ पे है, तो कितना फ़र्क हुआ, पैंतीस माइनस बीस इज इक्वल टू पंद्रह, ठीक है। सो पंद्रह जो है ये आपका पंद्रह घरों का फ़र्क है। आप बता सकते हैं कि लाहौर के पंद्रह घर कम हैं एज़ कंपेयर टू कराची, या आप कह सकते हैं कराची की कॉलोनी में पंद्रह घर ज़्यादा होते हैं on an average as compare to Lahore. And this is how you can actually compare the means of two values. On the other side.
जब आपकी Standard Deviation आपस में एक दूसरे के साथ ऐसे ओवरलैप कर जाए इस तरीके से, सो अक्सर औकात चांसेस ये होते हैं if you run the statistical analysis, तो ये चांसेस होते हैं कि इन दोनों में फ़र्क कोई नहीं है, देयर इज़ नो डिफरेंस। लग आपको रहा है कि यहाँ पे जो है तीस घर हैं और यहाँ पे है पैंतीस, ये तो पाँच का फ़र्क है, ठीक है, पैंतीस माइनस तीस जो है वो पाँच आता है। बट यूजुअली क्या है, ये जो पाँच का फ़र्क है ये मीन में है, लेकिन Standard Deviation हमें बता रही है कि पाँच का फ़र्क नहीं है क्योंकि इन दोनों में ओवरलैप आ रहा है इस शेडेड रीजन का, ठीक है। So we will think about these things in our statistical analysis और इसको बड़ी डिटेल में हम समझेंगे। But on a short note मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो भी हम ग्राफ के ऊपर Standard Deviation की बार्स हैं ये हमें बहुत ज़्यादा वैल्यू देती हैं और हमें बताती हैं डेटा की क्वालिटी कैसी है। अब एक मैं ग्राफ आपको और बना के दिखाता हूँ। अब मुझे बताइएगा कि Standard Deviation की बेस पे किस एक डेटा की जो क्वालिटी है वो बेस्ट है। मैं तीन डेटा सेट यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, मुझे आपने बताना है कि किसकी क्वालिटी बेस्ट है। और एरर बार्स मैं लगा रहा हूँ, ये लगा दी, ये दूसरे की लगा दी, ये तीसरे की लगा दी। अब अगर आप गौर करें, ये है ए, ये है बी, ये है सी, इसमें से किसकी सबसे गंदी क्वालिटी है और किस डेटा की सबसे अच्छी क्वालिटी है, ये आपने मुझे बताना है। जी, इन तीन डेटा सेट में किसकी सबसे अच्छी क्वालिटी है, किसकी सबसे बुरी क्वालिटी है। गुड क्वालिटी के आगे आपने मुझे लिख के बताना है लेटर्स का, यानी कि कोई भी हो सकते हैं, और बैड क्वालिटी के आगे भी आपने मुझे लिख के बताना है, क्योंकि रूल ऑफ थंब ये है कि Standard Deviation जितनी कम होगी उतनी क्वालिटी अच्छी होगी, और जितनी ज़्यादा होगी Standard Deviation उतनी डेटा की क्वालिटी ख़राब होगी। बी की जो है ये बैड में आती है और ए और सी जो है वो गुड क्वालिटी में है। सी सबसे बेस्ट है क्योंकि ये बहुत छोटी इसकी डेविएशन है, डेटा बहुत अच्छा कंसिस्ट, कंजस्टेड है। ऑन दी अदर साइड इसका थोड़ा सा ज़्यादा है और इसका और भी ज़्यादा है। And this is how you can have an idea जनाबे वाला कि कैसे Standard Deviation जो है आपकी डेटा क्वालिटी को भी बताती है, and how you can look in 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 a detailed way कि किस तरीके से आपकी जो Standard Deviation है वो कैलकुलेट करके आप सामने लेके आ सकते हैं उसको। अब Standard Deviation के बाद एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसको हम बोलते हैं Standard Error, ठीक है। और Standard Error क्या होती है मैं अभी आपको दिखाता हूँ। Standard Deviation अक्सर औकात लोग यूज़ तो करते हैं, लेकिन इसको कुछ लोग कन्वर्ट कर लेते हैं Standard Error के अंदर। अब Standard Error क्या है और Standard Error डेफिनेशन जो है ये कितना जो है, अ, डिफर करती है Standard Deviation से, ठीक है। अ, इसको हम Standard Error भी बोलते हैं या आप इसको Standard Error of the mean भी बोलते हैं, ठीक है। अक्सर औकात इसे Standard Error of the mean बोला जाता है। और लेट्स सी कि हमारे पास किस तरीके से ये कैलकुलेट होगी। जस्ट अ मिनट। आप क्या करेंगे, सिंपली Standard Error जो है इसको एस ई के साथ लिखा जाता है, capital B small B, S E M भी बोला जा सकता है, लेकिन ज़्यादातर इसको एस ई बोला जाता है। तो मैं भी इसको एस ई लिखूंगा यहाँ पे, इज़ इक्वल टू, इसका जो फॉर्मूला है वो आपको दिखाता हूँ। S E is equal to आपका जो Standard Deviation है, ठीक है, उसको हम लिखते हैं S D divided by N, ठीक है, यानी कि आपकी जो Standard Error है this is equal to the standard deviation of that data divided by the number और उसका फिर स्क्वायर रूट। अब ये जो हमारे पास वैल्यूज़ आती हैं इसके बाद जो, अ, नंबर की, उसकी बेस पे हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमारे पास कौन-कौन से डेटा है। अब अक्सर औकात क्या होता है, Standard Deviation सिग्मा होगी अगर आपके पास, आपको भी पता है कि आपके पास क्या हो, पॉपुलेशन हो। ऑन दी अदर साइड अगर आपके पास एस है या Standard Deviation है सिंपली, तो आपका सैंपल होगा जिसके अंदर एन माइनस वन पहले से ही काउंट है। इसका मतलब है कि आपके पास अगर Standard Deviation है उससे एरर काउंट करना कोई मुश्किल नहीं है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आप गौर करें, आपके पास अगर Standard Deviation है, यानी कि ये वाली जो चीज़ है सिग्मा है या एस है, इससे फर्दर आप जा सकते हैं इजीली डिवाइडेड बाय एन का अंडर रूट कर दें, सिंपल, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका Standard Error। इसका मतलब ये हुआ कि हमने क्या किया है, पॉपुलेशन वेरिएंस से स्टार्ट हुए, वेरिएंस की जो हमारे पास वैल्यूज़ आ रही थी वो स्क्वेयर्ड में आ रही थी, हमने वो स्क्वायर को ख़त्म किया, उसको हमने नाम दे दिया जनाब Standard Deviation का। अब Standard Deviation को भी शॉर्ट करने के लिए divided by number of samples जब हम करते हैं, इसको हम नाम देते हैं Standard Error का। और Standard Error क्यों ज़रूरी है, ये आपकी आज की असाइनमेंट है कि why do we convert standard deviation into Standard Error। Assignment alert मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्योंकि ये ज़रूरी चीज़ है, आपको पता होना चाहिए कि क्यों Standard Error यूज़ की जाती है। असाइनमेंट आपकी ये है, why do we need to use Standard Error of mean और Standard Error जो इकट्ठी है instead of Standard Deviation। ये आपकी छोटी सी असाइनमेंट है, इससे आपको अंदाज़ा भी होगा कि किस तरीके से आप डिफरेंट चीज़ों को रिलेशन में लेके आ सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे स्क्रीन पे मैं दोबारा जाता हूँ एंड हमने अब क्या करना है, calculate the Standard error. और Standard Error के लिए ऑब्वियसली आपको पता है कि हमारे पास जो फार्मूला है standard deviation divided by square root of length of D F. Length of D F क्या है? नंबर ऑफ वैल्यूज़। तो लेंथ यही होगी ना, 1 2 3 4 5, तो ये हमारे पास इसका फार्मूला आ जाता है। And then we can print, print the standard error is equal to S E. यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्रिंट, यहाँ पे खुद ब खुद आ जाएगा Standard Deviation. तो ये आप देख लेंगे जी Standard Error आपकी हमेशा छोटी होगी as compare to standard deviation. And this is how you can calculate both of these. 1.58 और ये आपके पास है 0.70। And these both things are actually being use a lot in research publications. और जब भी आप कंपैरिजन ऑफ मीन्स करते हैं तो आपको एरर बार्स दिखानी पड़ती हैं और उन एरर बार्स को आप शो करते हैं यूजिंग Standard Error और Standard Deviation. ये थी जी हमारे पास वेरिएबिलिटी की कुछ, अ, टाइप्स जिन्हें हमने देखा, और उनमें जब से सबसे पहले हमने देखी range, सेकंड वन हमने देखी इंटरक्वार्टाइल range, फिर हमने देखा वेरिएंस, फिर standard deviation and then Standard Error. अब आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि हम क्या करते हैं, डिस्पर्शन को एज ए होल देखते हैं पहले, फिर उसका 50% देखते हैं, फिर उससे भी कम range में पूरे के पूरे कैलकुलेशन करके हम आते हैं, फिर एट दी एंड हम उसको भी शॉर्ट डाउन कर लेते हैं। लेकिन last but not the least एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो Standard Deviation का नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड है, which I am going to tell you in next lecture.